Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.
पाँच अगस्त के सिलसिला में TAG TV ने बहुत सारे शोज़ किए हैं, बहुत सारी न्यूज़ टॉक्स हुई, बहुत सारे टॉक शोज़ हुए और इसलिए कि पाँच अगस्त एक बहुत ही सिग्निफिकेंट दिन बन गया है पाँच अगस्त 2019 से अब उसकी पहली एनिवर्सरी के मौका पर। पाँच अगस्त पे जब बात हो और Hamid Bashani साहब का टॉक शो ना हो तो पाँच अगस्त की बातचीत में वो एक कमी सी महसूस होती है। तो मेरे साथ अपने ही शो में जुड़े हुए हैं Third Opinion में Barrister Hamid Bashani साहब। बशानी साहब, आप भी बहुत सारी जगहों में पाँच अगस्त की बात कर रहे होंगे और मैं भी कर रहा हूँ और अब आज हम पाँच अगस्त के दिन फिर मिल के कर रहे हैं। मैं एक बात को दो तीन दिनों से दोहरा रहा हूँ और वो बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। पहले मुझे उसका ख्याल आता था मगर उसको इस तरह बयान करने का ख्याल नहीं आता था कि जब भी हम कश्मीर के ह्यूमन राइट्स की बात करते हैं तो पर्टिकुलरली दुनिया को यूँ इंप्रेशन मिलता है कि जैसे भारत में ये एक कोई मसला है, वो हम टारगेट बना के बात करते हैं। जबकि रियासत जम्मू कश्मीर का जो ये वाला पार्ट है, कुछ लोग तो कहते हैं ये जो जम्मू है जहाँ से बशानी साहब आप हैं, ये असल में वेस्ट जम्मू है और यहाँ पर नक्शे बदलते रहते हैं, हम सत्तर साल से देख रहे हैं। और उधर एक बार यूनियन टेरिटरी बनी तो पूरी दुनिया को हम ये बताने की कोशिश कर रहे हैं, पाकिस्तानी डायस्पोरा के लोग, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर भी, कि जी नक्शा बदल गया, नक्शा बदल गया। वहाँ नक्शा तो नहीं बदला, सिर्फ टेरिटरी बनी, ये उनका ऐलान हुआ। यहाँ पर तो बाकायदा नक्शा बदल जाता है। वो जिस ज़मीन को डिस्प्यूटेड पाकिस्तान ख़ुद कहता है, उस ज़मीन का एक बहुत बड़ा हिस्सा उन्होंने उठा के चाइना को दे दिया। गिलगित बल्तिस्तान के बारे में पता ही नहीं चलता, हम बचपन से सुनते थे कि नॉर्दर्न इलाका जात, फिर पता चला जी ये कोई सूबा हो गया, फिर पता चला जी ये कोई इंटेग्रल पार्ट हो गया। गिलगित वाले पूछते हैं कि भाई हमसे पूछे बगैर आप चीन से डील करते रहते हैं। यही बात आपके शहरों मुजफ्फराबाद, मीरपुर के लोग पूछते रहते हैं। तो ज़रा इस हवाले से पहले बात बताइए कि आप मेरी इस मौक़िफ़ को किस तरह देखते हैं?
देखें जी, बात इस तरह है कि पहली बात यह है ना कि जो <clears throat> रियासत जम्मू कश्मीर की जब बात आती है ना तो उसकी मुख्तलिफ इकाइयाँ हैं। तो जैसा कि आपने फरमाया कि जम्मू जिससे हम बिलोंग करते हैं, तो हम जम्मू से असल में बिलोंग नहीं करते, हम पुंछ, रियासत पुंछ से हैं।
तो रियासत पुंछ एक ज़माने में सूबा जम्मू का हिस्सा रही है, कभी नहीं रही है, तो वो एक लंबी कहानी है जिसका कोई फ़ायदा नहीं, लेकिन मेरा मतलब है आइडेंटिफिकेशन थोड़ी डिफरेंट है पूरी रियासत में। गिलगितियों की और हैं, लद्दाख वालों की थोड़ी डिफरेंट है, वैली के जो लोग हैं उनकी अलग है, तो वो उस हिसाब से बात होती रहती है। जहाँ तक इस बात का ताल्लुक है कि ये जो है उन्होंने टेरिटोरी में एक प्रैक्टिकल चेंज लाई है जिसको उसका लीगल स्टेटस चेंज किया। तो लीगल स्टेटस चेंज करने के बाद उन्होंने एक नया नक्शा भी दिया जो कि ज़रूरी हो गया था, चूँकि हर टेरिटोरी आइडेंटिफाई होती है थ्रू इट्स लीगल स्टेटस। तो लीगल स्टेटस चूँकि उसका यूनियन टेरिटोरी हो गई, तो इसलिए अब उन्होंने जो नक्शा दिया उसमें उन्होंने जम्मू कश्मीर को हिंदुस्तान की यूनियन टेरिटोरी जो है वो डिक्लेयर किया। तो उसका पाकिस्तान ने इस जो है कोई जवाब चूँकि पाकिस्तान के पास नहीं था, और जैसा कि मैं बारहा अर्ज़ कर चुका हूँ कि जो पाँच अगस्त को जो अमल हुआ हिंदुस्तान के अंदर कश्मीर को लेकर, वो कोई मामूली काम नहीं था। वो कश्मीर की तारीख़ में मे बी के जो कश्मीर की फॉर्मेशन थी ना 1846 में जब कश्मीर रियासत जम्मू कश्मीर बनी, उससे पहले ऐसी कोई रियासत नहीं थी। वो बनने से लेकर अब तक मैं समझता हूँ कि ये दूसरा बड़ा वाक़या था। एक पहला वाक़या वो था जब रियासत की तश्कील हुई, दूसरा वाक़या ये था जब उस रियासत का स्टेटस जो है वो एक लीगल और कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसेस के अंदर ख़त्म कर दिया गया। अब ये जो बात है ना कि जी हिंदुस्तान के नाम के साथ हम कश्मीर के नाम के साथ लिख देते हैं कि इलीगली ऑक्यूपाइड टेरिटोरीज़, तो ये अगर किसी कानूनदान के सामने आप ये बात रखेंगे ना तो इसके लिए बड़ा एक मसला हो जाएगा, चूँकि हिंदुस्तान के पास ये टेरिटोरीज़ जो हैं वो आज नहीं गई हैं अगस्त 2019 में, बल्कि हिंदुस्तान की अमलदारी में मुख्तलिफ़ हवालों से उसमें 370 डाल के, 35 डाल के या उन्हें निकाल के या जिसे जो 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 भी अब उसकी शक्ल है वो एक प्रोसेस में गई हैं। और चूँकि उस वक्त एक जंग की कैफियत थी, दोनों तरफ से फ़ौजें उतरी हुई थी, उधर से हिंदुस्तान की फ़ौज थी, इधर से पहले कबायली थे, बाद में कबायलियों के साथ पाकिस्तानी रेगुलर आर्मी भी शामिल हो गई थी, तो इसलिए उसके तनाज़ुर में जब कश्मीर उधर चला गया तो बहुत सारे लोगों ने उसको कहा कि जी ये मकबूजा हो गया, ऑक्यूपाइड हो गया, चूँकि आर्मीज़ के दरमियान एक तसादम था और उसका कोई सेंस भी बनता था कि जब दो आर्मीज़ लड़ती हैं तो उसमें कोई इलाका टेरिटोरी इधर से उधर होता है तो उसको ऑक्यूपाइड कहा जा सकता है। लेकिन उसके साथ जो लीगल मसला था वो ये था कि महाराजा हरि सिंह का इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन था, जिसको देखा कि इंडिया ये कह रहा था कि ये इलीगल ऑक्यूपेशन नहीं है, हमारे पास ये एक अथॉरिटी है जिसकी बुनियाद पे हमने एक्सेशन किया। और अगर उसमें कोई शक की गुंजाइश रह गई थी तो उस वक्त का सबसे पॉपुलर और मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल लीडर जो है शेख मोहम्मद अब्दुल्ला, उसने उस पर जो है वो मोहर तस्दीक सब्त कर दी कि ठीक है जी हम हिंदुस्तान के साथ जाते हैं।
जो उसको आप क्या कहते हैं कि डेमोक्रेटिकली जो है वो रेटिफाई हो गया। उसके बाद अगला जो प्रोसेस चला वो लंबी कहानी है कि शेख साहब जेल में गए, बाद में बख्शी साहब आ गए, उन्होंने आके स्टेटस ख़त्म करके वज़ीर आज़म की जगह वज़ीर आला बना लिया। तो ये स्टेटस चेंज होने का जो प्रोसेस होता है वो रेक्टिफाई होता रहता है। और ये जो कुछ हुआ जो पाँच अगस्त 2019 में, मेरी राय में ये it was nothing more than a status change. लेकिन स्टेटस जो चेंज हुआ वो एक लीगल प्रोसेस में आर्डिनेंस आया, लीगल प्रोसेस में वो पार्लियामेंट के दोनों हाउसेस में गया और वहाँ से वो अप्रूव होके तो लीगली इम्प्लीमेंट हुआ, जिसको हमारे खान साहब इलीगल ऑक्यूपेशन ऑफ इंडिया कहते हैं। और इससे उनकी सिर्फ अना की तस्कीन होती है। बाकी इसका जो ऑन ग्राउंड फॉल आउट है या बाकी दुनिया के साथ बहस, इसलिए हमारी कोई बात सुनता ही नहीं दुनिया में, क्योंकि हमारे अल्फाज भी गलत हैं और उन अल्फाज के अंदर जो आइडिया है वो भी गलत है और उस आइडिया में जो मैसेज है वो भी गलत है, क्योंकि हम असल बात करते नहीं। और असल बात ये होनी चाहिए जो पाकिस्तान अपनी बुक्स में उसने लिखा हुआ है, जो लोगों को बताता है कि हम कश्मीरियों के राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन की हमायत करते हैं, लेकिन चूँकि वो ये बात कर नहीं सकते तो इसलिए वो कहते हैं कि जनाब ये इलीगल कब्ज़ा हो गया, वो हो गया। लेकिन मैं बात ये कर रहा था कि पाँच अगस्त को जो अमल हिंदुस्तान ने किया वो बहुत बड़ा एक कदम था। और पाकिस्तान चूँकि अपने आप को फर्स्ट पार्टी कहता रहा है इस पूरे डिस्प्यूट में सेवेंटी ईयर से, इसलिए उस पर यह लाज़म हो गया था कि उसका कोई अगर इक्वल नहीं तो कम अज़ कम थोड़ा बहुत जो है ऐसा जवाब दे जिससे कि कोई ये साबित हो कि वो वाकई कोई इंटरेस्टेड पार्टी है। इक्वल पार्टी तो छोड़ें, लेट अलोन इंटरेस्टेड पार्टी है, लेकिन वो उसका कतई तौर पे कोई जवाब देने में जो है वो नाकाम रहे। बल्कि जवाब तो दूर की बात थी, जो लोग जवाब देना चाहते थे फील्ड में उन्होंने भी उनको कहीं बाज़ोर ताकत, कहीं लालच दे के, कहीं जो है वो डरा धमका के, कहीं सिफारिशें लड़ा के, कहीं झूठे वादे करके उनको भी चुप करा दिया। आपको याद होगा कि प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं इमरान खान साहब, इन्होंने कैपिटल सिटी अब मुजफ्फराबाद का दौरा किया था और वहाँ जाके लोगों को कहा था कि आप कुछ ना करें, ये मेरा काम है, मैं जानूँ और आपका काम जाने। यानी उनका कहने का मतलब ये था कि कश्मीर तो मेरी जेब में है, बस मुझे यूनाइटेड नेशन में जाने की देर है और वापस आके मैं आपको बताऊंगा कि क्या करना है। वापस आके तो पूरा एक साल तक उन्होंने इवन के बयान पूरे एक साल में उन्होंने कोई पंद्रह सोलह टोटल बयान दिए जो भी टोटली इरेलीवेंट थे, और वो भी अल्फाज के चक्कर में लोगों को उलझाने की बात थी कि मसलन ऑक्यूपाइड की जगह इलीगली ऑक्यूपाइड लिख दें, इसकी जगह वो लिख दें, कश्मीर की जगह श्रीनगर लिख दें, यानी इस तरह की चीज़ें जिनका कोई मतलब नहीं होता और लोगों की आंखों में धूल झोंकने का ये प्रोसेस, यानी फ्रॉड करना जी सादा ज़बान में जिसको, वो चलता रहा।
जी जी।
अब आके तो उनको कुछ सूझ नहीं रहा था कि भाई एक साल हो गई तो अब हम लोगों को जवाब क्या दें, तो उन्होंने एक मैप उठा के रख दिया।
ये कश्मीर के नाम से अगर आप अंग्रेज़ों की किताबें खंगालें ना पूरी सोलहवीं सदी से लेके तो कम से कम दो हज़ार मैप मिलेगा आपको। जिसको मर्ज़ी आई उसने मैप बना दिया, किसी ने लद्दाख उधर शामिल कर लिया, किसी ने उसको, ये हरकत की उन्होंने। वो कोई पुराना अंग्रेज़ों का मैप चुरा के उसको रिफ़्रेश करके तो उन्होंने जो है उस पर लिख दिया जी कि ये पाकिस्तान का इंटीग्रल पार्ट है। अब आप मुझे बताएं कि मुझे गुस्सा इसलिए चढ़ता है और गुस्सा मुझे चढ़ता है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी पे कि जिसके अंदर इस तरह के शागिर्द होते हैं कि जो ऐसी ऐसी चीज़ें जो हैं वो लगाते हैं कि देखें जी, एक तरफ उन्होंने लिखा कि ये जी इंटर कहा कि जी ये इंटीग्रल पार्ट ऑफ पाकिस्तान है ये इलाके, ठीक है जी, और दूसरी तरफ उन्होंने कहा कि इनके मुस्तकबिल का फ़ैसला यूनाइटेड नेशन की करारदादों के मुताबिक होगा।
जी।
भाई फिर फ़ैसला किस चीज़ का होगा जब आपने लिख दिया, नक्शा बना के रख दिया और कहते हैं कि हम दुनिया को भी इस नक्शे के मुताबिक चलाएंगे, तो फिर डिस्प्यूट कौन सा है जिसके मुताबिक जो है वो यूनाइटेड नेशन इसको हल करेगी।
बिल्कुल।
तज़ाद नंबर एक देखें।
जी।
तज़ाद नंबर दो देखें कि हम जी कश्मीरियों की आज़ादी की लड़ाई लड़ रहे हैं और उनका वतन पहले ही उठा के तो अपने नक्शे में शामिल कर लिया। यानी ये वही सलूक है जो रियासत कलात के साथ हुआ था या बहावलपुर के साथ हुआ था या स्वात के साथ हुआ था या ये दूसरी छोटी मोटी रियासतों के साथ के जी हम कहने की हद तक तो आपकी लड़ाई लड़ रहे हैं या आपके मुकम्मल हमायती हैं, लेकिन असल में आप हमारा पार्ट एंड पार्सल हैं, यानी जो जबरी नाता जिसको कहते हैं वो हमने जोड़ना ही जोड़ना है, आप जो मर्ज़ी कर लें। इसके बाद अगली बात जो रह जाती है, ये दूसरा तज़ाद हो गया। तीसरा तज़ाद ये है कि जब आप कोई जवाब नहीं दे सकते तो आप इक्वल जवाब नहीं दे सकते तो आप कोई नेगोशिएशन का रास्ता इख्तियार करें, कोई दरमियानी रास्ता जिसमें कि आपका फेस भी बचे, कश्मीरियों का फेस भी बचे, हिंदुस्तान का फेस भी बचे और लोग इस नाइटमेयर से बाहर निकलें। उस तरफ जाने के बजाय ये यानी एक मुनाफ़िकाना पॉलिसी जो रवायती पॉलिसी होती है ना, वो वज़ारत ख़ारजा के बाबुओं की कि जी हम देखेंगे इस चीज़ को ऐसे यूज़ करेंगे, उसको ऐसे करेंगे और इस तरह से जो है ये जाके तो कोई तरीका जो है वो बनेगा। तो मैं तो इस पे बड़ा मायूस हूँ जी, ये बड़ा डिस्टर्बिंग है। और मैं ये समझता हूँ कि आप इंडिया को पसंद करें ना पसंद करें, उस पर तनकीद करें, क्या करें, लेकिन ये इस बात पे आके ना कश्मीर छीनने में, चूँकि दौड़ तो दोनों की लगी हुई थी ना, इसमें छुपाने के लिए तो कोई बात है नहीं ना। सत्तर साल से क्लेम चल रहा है, दस हज़ार फाइल है, पटवारियों के इतने इतने बस्ते बने हुए हैं दोनों की वज़ारत ख़ारजा में, तो उन सब को लात मार के तो उन्होंने उसको लेके तो अपनी यूनियन टेरिटोरी बना दिया। तो ये साहब जो हैं ये आई बाई शाई मारते हैं, वो खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे वाली बात जो है वो इससे ज़्यादा कुछ नहीं।
देखिए, आपने कहा कि फाइव अगस्त 2019 के एब्रोगेशन के फ़ैसले के बाद इमरान खान साहब दुनिया में जो फेस सेविंग के लिए बोलते चले जा रहे थे और उन्होंने कश्मीर जाके, यानी पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेट कश्मीर जाके ये कहा कश्मीरियों को कि आप कोई ऐसी आज़ादी की हरकत ना कीजिएगा हम खुद संभाल लेंगे। तो क्या बशानी साहब वाकई कोई ऐसी आज़ादी की मूवमेंट थी पाकिस्तान से आज़ादी की या भारत के साथ लड़ने के लिए कोई था ऐसा उनका इरादा? तो क्या ऐसी कोई फ़ज़ा थी वाकई जिसको इमरान खान साहब ने बचाया?
नहीं नहीं, आज़ाद कश्मीर में कोई आज़ादी की मूवमेंट नहीं थी सर। आज़ाद कश्मीर में जो एक सिविल पॉलिटिकल मूवमेंट है, जो कि कुछ नौजवान लोग थे जो इस बात पे थे कि हम इसके ख़िलाफ़ एहतजाज करेंगे, जो कि उनका हक था। एहतजाज करने पे ना इंडिया को कोई एतराज़ होना चाहिए ना पाकिस्तान को, एज़ लॉन्ग एज़ ये पुरअमन है। और उनका दावा था कि ये टोटली पुरअमन है, चूँकि गैर मुसल्लह निहत्थे लोग थे और ज़ाहिर है बॉर्डर की तरफ जा रहे थे जहाँ पे फ़ौजें खड़ी हैं, और फ़ौजें पहले पाकिस्तान की खड़ी हैं, बाद में इंडिया की खड़ी हैं। तो ज़ाहिर है ये बराह रास्त इंडिया का कोई प्रॉब्लम था नहीं कि जी जो उन्होंने झूठ बोला कि इंडिया हम पे हमला कर देगा। इंडिया किस लिए हमला करेगा? आप जब चकोटी से श्रीनगर की तरफ जाते हैं तो पहले जो फ़ौज वहाँ पे खड़ी है वो पाकिस्तानी फ़ौज है, वो आपको वहाँ से गुजरने देगी तो फिर आप जाएंगे कहीं किलोमीटर जाके तो दूसरी तरफ इंडियन फ़ौज तक पहुँचेंगे, तो फिर वो कहेंगे कि आपने हम पे हमला किया तो हमको जवाब देते हैं। तो ये बात लॉजिकली, लेकिन लॉजिक तो मैंने आपको कहा कि इस एक साल के दरमियान कोई है नहीं। वो लोग थे जो जज्बाती कश्मीरियों के अंदर एक दूसरे के साथ एक जो है वो एक जुड़त और एक हम आहंगी का एहसास तो है, जिसके पेश नज़र वो लोग अपने जज्बात का इजहार कर रहे थे कि हम जो है ये जो कुछ वहाँ पे हुआ इसके ख़िलाफ़ एहतजाज कर रहे हैं, पुरअमन और नारे लगा रहे हैं, तकरीरें कर रहे हैं, इससे ज़्यादा कुछ नहीं था। तो उस पर इमरान साहब को किसी ने बताया कि ये जनाब इससे पाकिस्तान की सिक्योरिटी को ख़तरात लाहक हो गए हैं, तो इसलिए जो है उन्होंने उनको मना किया और किसी से अपील की, जिन्होंने माना उनको अपील पे चुप करा दिया, जिन्होंने नहीं माना उन पे तशद्दुद किया गया। आपको याद होगा मुजफ्फराबाद की सड़कों पे जो है उनको बुरे तरीके से पीटा गया, गिरफ़्तार किया गया और ज़बरदस्ती जो है वो डिस्पर्स किया गया। तो ये
जी जी बशानी साहब, लेकिन जो लोग फ़र्ज़ कीजिए अपनी सॉलिडैरिटी दिखाना चाहते थे पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटेड कश्मीर की तरफ से दूसरी तरफ के कश्मीरियों को, तो वो सॉलिडैरिटी किस बात की दिखाना चाहते थे? चूँकि क्या वो उस तरफ के कश्मीरी वो मज़लूम समझते थे या वो जो खुद हैं वो मज़लूम हैं?
नहीं, वो अपने आप को भी इतना ही मज़लूम समझते हैं, बल्कि बाज़ हालात में उससे भी ज़्यादा मज़लूम समझते हैं। लेकिन उनका ज़ोर जो है तोपों का रुख चूँकि श्रीनगर की तरफ है और उसमें आपके जो एलीट है, हुक्मरान तबक़ात हैं, सब शामिल हैं, तो वो एक रिवाज बन गया है कि जो कुछ भी होता है श्रीनगर की तरफ जुलूस निकालो। ये जो मुजफ्फराबाद की तरफ जुलूस निकलता है वो एक निकला था, वही मैं बात कर रहा हूँ ना, एक श्रीनगर की तरफ जा रहा था जिसको समझा बुझा के बैठा दिया गया, दूसरा मुजफ्फराबाद की तरफ गया था जिसको डंडे मारे गए। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उनकी मज़लूमियत कितनी कम और ज़्यादा है, डेफिनेटली ज़्यादा ही है। लेकिन सॉलिडरिटी आप उनसे शो करें ना जो सॉलिडरिटी के मुतलाशी हों। बात यह है कि जो जम्मू कश्मीर में जितनी मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टीज़ थी, उनके किसी लीडर ने, वर्कर ने, किसी सेंट्रल कमेटी के मेंबर ने, किसी काबिल ज़िक्र शख्सियत ने आज तक इस मौजू पर कोई मुफस्सल बयान तक नहीं दिया कि जो पाँच अगस्त को क्या हुआ था और इसका हमारे नज़दीक जो है वो क्या इन नोट है, क्या अच्छा बुरा है, हमारा इस पर मौक़िफ़ क्या है, हम इसको तस्लीम करते हैं, मुस्तरद करते हैं। सवाए इसके कि अभी उमर अब्दुल्ला ने कहा है जी कि थ्री सेवेंटी और थर्टी फाइव अगर बहाल नहीं होता तो हम इलेक्शन नहीं लड़ेंगे। इसके अलावा और ये भी कोई ख़ास बयान नहीं है, ये एक कंटेक्स्ट में उन्होंने जो है ये बात की है। एक होती है ना पॉलिसी स्टेटमेंट आप निकल के देते हैं कि जी ये वाक़या हुआ है और इस पर हमारा ये रद्द अमल है। तो वो लोग तो उन्होंने एक ख़ुद साख्ता किस्म की खामोशी इख्तियार की, जिसके पीछे उनकी बारगेनिंग टैक्टिस जो है वो शामिल है। जहाँ तक दूसरे लोग थे वो उनमें उनके जो बड़े लीडर थे वो सारे गिरफ़्तार हो गए तो उसके बाद जो काडर बचा वो जो है वो खामोश हो गया, किसी ने ना कोई एहतजाज किया। हालांकि आप ये देखें कि कहीं भी अगर एहतजाज का कोई ग्राउंड्स होते हैं तो बड़ी बड़ी जाबराना किस्म की कुव्वतों के ख़िलाफ़ भी लोग एहतजाज पे उतर आते हैं। जनरल ज़िया के ज़माने में भी पीपल्स पार्टी के लोग जो है वो किले में चले गए थे, मारे खाई उन्हें, टांगें तोड़वाई, लेकिन ये नहीं है कि छुप के घरों में बैठ गए थे। तो आपका अगर कहीं पे कोई एहतजाज बनता है तो उसमें महज़ इसलिए कि जी जो दूसरी कुव्वत है वो बहुत ज़्यादा जाबर है या उसके पास बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज हैं, इसलिए हम कुछ नहीं कर सकते, तो ये कोई एक्सक्यूज़ नहीं होता। असल बात ये थी कि ये जो अमल हुआ ये कश्मीरियों के लिए एक बड़ा अनसेटलिंग था और वो ये समझते थे कि इस पर पाकिस्तान को बहुत बड़ा काम करेगा, जिसमें कि वो मारे गए, जो धोखा खाया उन्होंने कि बहुत बड़ा काम तो दूर की बात है, उल्टा पाकिस्तान ने उनको मना करना शुरू कर दिया कि आप भी कुछ नहीं करेंगे। जिसका दूसरा मतलब ये था कि वो एक शॉक की कैफियत में चले गए कि ये तो हमारे साथ बड़ा धोखा हुआ जी, हमें जो है वो सत्तर साल से बताया जा रहा है कि हम आपकी पुश्त पर खड़े हैं, और इस दौरान भी उनको ये बताया जाता रहा कि हम आपकी पुश्त पर खड़े हैं। और इस पर वो लतीफ़ा मशहूर है कि किसी ने बुला के कहा कि भाई पुश्त पर भी खड़े रहोगे या आगे भी बढ़ोगे,
हम्म।
तो वो आज तक पुश्त पे, अब पुश्त से भी हट गए हैं और अब उनको आंखें दिखाना शुरू हो गए हैं। और आप देख लेना कि इस तरह का जो एलिमेंट है अब उसके ख़िलाफ़ वो एक बाकायदा जो है जबर की कार्रवाई शुरू करेंगे आज़ाद कश्मीर में, चूँकि अब उन्होंने ये तय कर लिया कि हमने आज़ाद कश्मीर को लेना है। अब वो एक मुनासिब वक्त और हालात के इंतज़ार में।
बशानी साहब, आखिर में इस बात पर भी हम थोड़ी सी गुफ्तगू करना चाहेंगे कि पाकिस्तान की तरफ से ये भी वावेला मचाया जाता है कि उधर डेमोग्राफिक चेंज किए जा रहे हैं, हालांकि अभी तो कुछ भी ऐसी हरकत नहीं हो रही। ख़ुद पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटेड कश्मीर में during the past seventy years gross level पे डेमोग्राफिक चेंज किए जा चुके हैं।
तो ये बातें पाकिस्तान के नैरेटिव में क्यों शामिल होती हैं, जबकि नक्शा भी चेंज कर देते हैं, नाम भी जगह को चेंज कर देते हैं, जबकि भारत में तो सिर्फ उसकी लीगल एंटिटी चेंज हुई और डेमोग्राफिक वाली वो वाली सूरत ही नहीं है जो पाकिस्तान में अब तक हो रही है और हो चुकी है।
देखें, पाकिस्तान में गिलगित बल्तिस्तान में डेमोग्राफिक चेंज आई है बिल्कुल डेफिनेटली, वहाँ बाहर से लोग जाके आबाद हुए हैं, ये आपके जो नॉर्थ वेस्ट एरियाज से। आज़ाद कश्मीर में अभी तक इस तरह की बात नहीं हुई, लेकिन वहाँ भी एक बड़े पैमाने पे अफ़गान मुजाहिदीन जो हैं वो आके आबाद हुए हैं। पिछले पंद्रह बीस सालों में वो जब महाजर आए थे अफ़गानिस्तान से, उनकी एक बड़ी तादाद। तो वो इलाका इसलिए बचा हुआ है कि वो बहुत ही छोटा सा इलाका है, लोगों की अपनी ज़ाती ज़मीनें हैं ज़्यादातर, और वो कोई जब तक अपनी ज़मीन बेचने पे राज़ी ना हो कोई कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि वो फिर एक प्राइवेट प्रॉपर्टी है, ज़ाहिर है कोई जाके बसना भी चाहे तो ख़रीदेगा तो बसेगा। इसलिए आज़ाद कश्मीर में इतनी बड़ी चेंज नहीं आई है, लेकिन गिलगित बल्तिस्तान में बहुत बड़ी ड्रास्टिक चेंज आई है और वहाँ के लोगों की एक बड़ी तादाद इस बात पे नाखुश है। लेकिन जहाँ तक ये बात है कि इनका अब ये देखें, वहाँ तो मैं इस पे तो कई दफ़ा बात कर चुका हूँ कि ये जो डेमोग्राफिक चेंज की थ्योरी है, मैं इस पर बहस इसलिए बिलीव नहीं करता कि वहाँ पे जो लोग आके काम कर रहे हैं सात सात दस दस सालों से, उनके बच्चे वहाँ पढ़े हैं, बड़े हुए हैं, उन स्कूलों में, कॉलेजेस में गए हैं, यूनिवर्सिटीज़ में गए हैं, और वो लोग आए हैं हमारी हुकूमतों के दावत पे वहाँ काम करने के लिए, ऐसे काम जो हम, वो हमारे मुकामी लोग करने के लिए तैयार नहीं थे। तो ये बहुत बड़ा एक इनह्यूमन एटीट्यूड है कि हम उनको उनका राइट डिनाई कर दें और ख़ुद पूरी दुनिया में कशकोल लेके अपने राइट मांगते फिरें कि जो ही हम लंदन शहर में कदम रखें तो अपने आप को ब्रिटिश सिटीज़न क्या उसका भी बाप समझना शुरू हो जाएं। और हमारे मुल्क में इसी तरह की हालत में लोग जाके दस दस साल काम करें, उनके वहाँ बच्चे पैदा हों तो हम कहें तुम वापस चले जाओ। तो ये बहुत बड़ी एक मुनाफ़िकाना किस्म की और गैर इंसानी किस्म की पॉलिसी है जिसको मैं फॉलो नहीं करता। लेकिन कश्मीर में कुछ लोग जो है वो इसको इस नुक्ता नज़र से देखते हैं, चूँकि उनको भारत का हर काम जो है उसमें कोई कंस्पिरेसी नज़र आती है। मसलन भारत अगर कुरान शरीफ छपवा दे तो वो कहेंगे कि इसके औराक में पता नहीं उन्होंने जहर मिलाया हुआ है या कोई ऐसा केमिकल लगाया हुआ है कि इसको आप हाथ लगाएंगे तो आपके हाथ जल जाएंगे या कुछ ऐसे हो जाएगा। तो जब लोगों की ये हालत हो जाए, अब देखें कश्मीर में गरीब लोग आबाद हैं, इतने अरसे से आबाद हैं, हमारी दावत पे आबाद हैं, और उनके लिए अगर कोई इंसानी हकूक़ की बुनियाद पे कोई बंदोबस्त किया जा रहा है तो उससे हमारी डेमोग्राफी पे क्या असर पड़ता है। अगर ये बात है तो फिर जो बरतानिया है उसे 1.4 मिलियन कश्मीरी जो है उसे निकाल देना चाहिए, क्योंकि उन्होंने डेमोग्राफी का तो पूरा क्या पूरी लैंडस्केप बदल के रख दी।
तो वो अगर ये मुतालबा करें कि वहाँ पे ये साजिश हो रही है तो फिर तो ये बात गलत है ना, कम अज़ कम इंसाफ भी कोई चीज़ है इस दुनिया में।
बहुत शुक्रिया बशानी साहब। हम इसी नोट के साथ कि अगर डेमोग्राफिक चेंजेस इमिग्रेशन को एक्सेप्ट ना करने की बुनियाद पर हो तो फिर तो 1.4 मिलियन जो कश्मीरी बरतानिया में रहते हैं उनका ही वहाँ पे सर्वाइवल का मसला हो जाए। मगर ह्यूमन समाज जो होते हैं, इंसानी समाज जब इंसाफ पर मबनी होते हैं तो ऐसा नहीं करते। बशानी साहब, आप और मैं खैर कश्मीर पर सिर्फ एब्रोगेशन आर्टिकल 370 के एनिवर्सरी के मौका पर बात नहीं कर रहे, नामालूम कितने सालों से बात कर रहे हैं और उम्मीद है कि आने वाले सालों में ये बातचीत नतीजा खेज सूरत में आगे जाएगी।
<laughs> जारी रहेगी।
बहुत शुक्रिया आज आपके वक्त का।
बिल्कुल। Thank you, thank you.
और बातचीत सुन रहे थे नाज़रीन आप जनाब Barrister Hamid Bashani साहब की, और ये वो बातचीत है जैसा कि मैंने कहा बशानी साहब और मैं अरसा दराज से कर रहे हैं और करते रहेंगे। आज का बिला तकल्लुफ़ तज्ज़िया Third Opinion में Hamid Bashani और मेरे साथ देखने सुनने का बहुत शुक्रिया।
Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.